हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल Sports Hour पर। मैं हूं आपके साथ सपना दानू। बीसीसीआई ने 28 फरवरी को एक ऐसा फैसला लिया जिसे देख Ishan Kishan और shreyas iyer तो छोड़ो, पूरा भारतीय cricket जगत हिल गया। बीसीसीआई ने वो कर दिखाया जो शायद किसी ने सोचा भी नहीं था। जब से बीसीसीआई का एनुअल कॉन्ट्रैक्ट सामने आया है, तब से दो भारतीय खिलाड़ियों के ऊपर गाज गिर गई है। अब Ishan Kishan और shreyas iyer के cricket करियर पर सवाल उठने लगे हैं। एक और जहां बीसीसीआई ने इन खिलाड़ियों के खिलाफ जाकर इन्हें अपने एनुअल कॉन्ट्रैक्ट से बाहर किया है, वहीं दूसरी तरफ भारतीय cricket टीम के पूर्व दिग्गज ने इन खिलाड़ियों का साथ दिया है और बड़ा बयान दिया है। आखिर क्या है पूरा मामला, चलिए आपको बताते हैं। दरअसल बीसीसीआई के बार-बार चेतावनी देने के बाद भी Ishan Kishan और shreyas iyer को ये समझ नहीं आया कि बीसीसीआई उनके ऊपर सख्त कार्रवाई कर सकती है। वो हमेशा की तरह बीसीसीआई की दी हुई चेतावनी को हल्के में लेते रहे। आपको याद होगा, इससे पहले Ishan घरेलू cricket नहीं खेलना चाह रहे थे और साथ ही Ishan Kishan ने खुद को टीम सिलेक्शन के लिए मौजूद नहीं रखा था। उन्होंने वजह बताई थी कि वो मेंटली डिस्टर्ब है, जिस वजह से उनको छुट्टी की आवश्यकता है। इस दौरान उनके कई पोस्ट भी सामने आए थे इंस्टाग्राम पर। तब से वो लगातार टीम से बाहर चल रही हैं और अब बीसीसीआई के एनुअल कॉन्ट्रैक्ट से भी वो बाहर हो गए हैं। वहीं बात करें shreyas iyer की, तो अय्यर का भी यही हाल था। वो घरेलू cricket नहीं खेलना चाहते थे और उन्होंने भी खुद को टीम के लिए अवेलेबल नहीं रखा था, ये कह के कि उनकी फिटनेस अभी खेलने लायक नहीं है। हालांकि बाद में बीसीसीआई की डांट का असर उन पर देखने को मिला, लेकिन अब जब वो बीसीसीआई की नजरों में खटकने लगे और उन्हें कॉन्ट्रैक्ट से ही बाहर कर दिया, तो ऐसे में भारतीय टीम के पूर्व दिग्गज ravishastri ने इन दोनों खिलाड़ियों को लेकर एक पोस्ट किया। आपको बता दें, ravishastri ने इन दोनों खिलाड़ियों को टैग कर लिखा, cricket में वापसी आपके जज्बे को दिखाती है। shreyas iyer और Ishan Kishan, आप दोनों हौसला रखिए, आप चुनौतियों का सामना कीजिए और मजबूत होकर टीम में वापसी कीजिए। आपकी उपलब्धियां बहुत कुछ बयां करती है और मुझे इसमें कोई संदेह नहीं है कि आप एक बार फिर जीत हासिल करेंगे। इसके अलावा भी ravishastri ने एक और पोस्ट किया है जो बीसीसीआई को तेज गेंदबाज को इम्पोर्टेंस देने की तारीफ में है। उन्होंने कहा कि तेज गेंदबाजी अनुबंधन के साथ गेम चेंजिंग कदम के लिए बीसीसीआई और जय शाह को बड़ी सराहना। साथ ही टेस्ट cricket और घरेलू cricket पर जोर देना एक बड़ा कड़ा संदेश है, जो हमारे प्रिय खेल यानी कि cricket के भविष्य के लिए सही दिशा तय करता है। यानी कि ravishastri अभी भी Ishan और अय्यर पर भरोसा लगाए हुए हैं, उम्मीद लगाए हुए हैं। उनका मानना है कि दोनों फिर से जल्द वापसी कर सकते हैं, लेकिन बीसीसीआई के इस कदम से कई लोग खुश हैं कि इस बार जिन खिलाड़ियों को जिस कैटेगरी में रखा गया है वो डिजर्व करते हैं। और जो चेतावनी ishan kishan और shreyas iyer को बीसीसीआई ने, जय शाह ने बार-बार दिया था, वो उन्होंने पूरा किया। वैसे देखा जाए तो बीसीसीआई का ये फैसला बिल्कुल सही था। आईपीएल के आने के बाद खिलाड़ियों में ये देखा जा रहा है कि देश से ज़्यादा, अंतर्राष्ट्रीय खेल से ज़्यादा वो लीग मैच में ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं, घरेलू मैचों को इग्नोर कर रहे हैं। ऐसे में बीसीसीआई लीग मैचों को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देने वाले खिलाड़ियों को अपने एनुअल कॉन्ट्रैक्ट में क्यों रखती? और ये बात सही है कि अगर कोई खिलाड़ी घरेलू cricket नहीं खेलता है या फिर कहें अंतर्राष्ट्रीय cricket से छुट्टी ले लेता है या कोई ना कोई वजह बताकर वो बाहर रहता है, खुद को अवेलेबल नहीं रखता है, तो ऐसे में बीसीसीआई उन खिलाड़ियों को अपने एनुअल कॉन्ट्रैक्ट में क्यों रखेगी? बहरहाल आपका ravishastri के Ishan और अय्यर के ऊपर किए गए भरोसे और पोस्ट को लेकर क्या कुछ कहना है, साथ ही आपको इन दोनों खिलाड़ियों को लेकर क्या कुछ कहना है कमेंट करके जरूर बताएं।